Talk show India के सभी दर्शकों को Aniiket Raaj का प्यार भरा नमस्कार। दोस्तों, आप सभी देख रहे हैं आपका फेवरेट शो baatensuratwalonki। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है Surat शहर के एक well known personality, a very eminent businessman and entrepreneur और साथ में सोशल एक्टिविस्ट। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ और welcome करना चाहूँगा मिस्टर राजकुमार वैद्य जी का। राजकुमार जी, welcome to talk show India.
नमस्ते, Thank you.
मैं सीधे एक सवाल पे आता हूँ, एक चीज़ जानकारी मुझे लेनी है कि आपके ज़िंदगी में ऐसा कौन सा इंसिडेंट कब और कैसे आया जिसके बाद आपकी ज़िंदगी चेंज हो गई?
मेरे ज़िंदगी में ये इंसिडेंट 17 जनवरी 2023 को बहुत बड़ा एक ज़िंदगी का मोड़ आया था, जब मुझे सभी डॉक्टर्स ने ऐसा कहा था कि मेरे को 99.9% कैंसर की बीमारी है और मेरी कीमो की तैयारी वगैरह सब हो चुकी थी।
ओके, क्या बात है
मेरे घर वाले बहुत परेशान थे।
जी।
तो उस वक्त मेरे किसी फ्रेंड ने कहा मुझे कि आप सारंगपुर हनुमान जी के दर्शन करके आओ,
मतलब कष्टभंजन सारंगपुर जी,
कष्टभंजन सारंगपुर के दर्शन करके आओ, वहाँ पे सब कष्ट हरते हैं।
क्या बात
तो मैं उसकी बात सुनकर 17 जनवरी को मैंने बायोप्सी करवाई और मेरी बायोप्सी 23 जनवरी को आने वाली थी 2023 अभी करीन की।
है। कौन सी ईयर की बात है ये? ओ, अभी इस करंट ईयर।
तो मैं 22 तारीख को सारंगपुर दर्शन करके पहुंचा और 23 तारीख को जब मेरी रिपोर्ट शाम को आने वाली थी, मैं रास्ते में ही था। मैं करीबन 7:30 बजे Surat पहुंचा और 8:30 बजे डॉक्टर ने मेरे पूरे परिवार को, अ, हॉस्पिटल बुलाया।
ओके,
तो हम लोग सब भयभीत थे कि शायद मुझे कैंसर का बहुत बड़ा रूप ले लिया हो, क्योंकि मैं उन, उन 15 दिनों पहले मैं ब्रेड भी नहीं खा पा रहा था।
ओ हो हो,
मेरी ऐसी हालत है, मेरे, अ, माउथ कैंसर की सत्यता थी मेरे को, तो अंदर से सारे टिश्यूज़ वगैरह ऐसे हो गए थे कि मैं कुछ भी खा नहीं पा रहा था।
ओ my God,
तो उन्होंने बुला के पूरे परिवार को ऐसा बताया कि इसको कैंसर नाम जैसी कोई बीमारी है ही नहीं।
क्या बात कर रहे हैं।
तो फिर मैंने जब भी मेरी रिपोर्ट आई मुझे बहुत खुशी हुई।
हम्म,
तो फिर मैंने सोचा कि मैं वापस एक बार दादा के दर्शन करने सारंगपुर हनुमान जी ज़रूर जाऊंगा।
जी जी,
तो मैं 10 फरवरी को वापस वहाँ पहुँचा।
हाँ हाँ,
जब मैं वहाँ पहुँचा तो मुझे एक पता नहीं वहाँ पे एक अजीब तरीके से, अ, जैसे अपन बोलते हैं ना कि अपने को वाइब्रेशन, वो एक वाइब्रेशन महसूस हुई।
वाइब्रेशन, वाइब्रेशन, हाँ हाँ जी,
तब तक कोई ऐसा व्यसन नहीं था जो मैं करता नहीं था।
क्या बात कर रहे हैं।
मैं सारे व्यसन करता था और काफ़ी टाइम से कर रहा था, मैं
मतलब जो भी व्यसन जिसको लोगों को नहीं करना चाहिए।
वो सारे व्यसन मैं करता था।
ओके
तो, अ, वहाँ पे पता नहीं मैं संतों के, अ, संतों के दर्शन किए मैंने, मैंने कष्टभंजन हनुमान जी के दर्शन किए और वहाँ से मेरी एक लाइफ का यू टर्न आया कि उस दिन के बाद मेरी कभी इच्छा ही नहीं हुई कोई व्यसन करने की।
जी, हाँ हाँ, यानी कि आपको कुछ, किसी ने उन, अ, कहा कि, अ, ऐसा नहीं करना चाहिए, आपने बताया कि ऑटोमेटिक ही हुआ?
ऑटोमेटिक मेरे साथ ऐसा हुआ कि मैं वहाँ से दर्शन करके निकला और मुझे कुछ ऐसी संकेतता मिली, प्रेरणा मिली, क्योंकि उससे पहले जब मैं 23 को गया था और 10 को वापस वहाँ गया, तो उससे पहले राजकोट के अंदर एक बहुत बड़ी कथा हुई थी, युवा कथा, कष्टभंजन हनुमान जी की।
हाँ हाँ, प्रेरणा, प्रेरणा, हाँ। हम्म, हम्म। अच्छा। जी।
उसके वक्ता थे हरिप्रकाश स्वामी।
ओके।
तो मैंने वो वीडियो वगैरह सुना, तो मुझे लगा कि नहीं, कि जिन कथाओं में लोग 40 प्लस के लोग जाते हैं, इस कथा में तो 30 से नीचे के लोग जुड़े हुए हैं।
हम्म। जी। अच्छा।
और मजे की बात यह थी कि 31 दिसंबर को पूरा राजकोट जो पार्टी के माहौल में रहता है, वो पूरा का पूरा युवा इस कथा में था।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हम्म। ओ my God, क्या बात।
तो प्रशासन भी इस चीज़ को देख के बहुत हैप्पी था कि 31 के माहौल में इतनी पुलिस सिक्योरिटी और वो सब लगानी पड़ रही है, ऐसा कुछ हुआ ही नहीं, क्योंकि सारे युवा तो उस कथा में थे।
जी, जी।
तो वो कथा सुनना मेरी ज़िंदगी का प्रेरक बना और तब मुझे पता चला कि ये कथा Surat में भी होने वाली है।
जी, जी। अच्छा।
और 7 दिन की कथा होने वाली है। तो मैं उसमें तन मन धन से जुड़ गया कि नहीं, अभी जिस के यहाँ जाने से मेरा इतना ज़िंदगी का जो मेरे पिताजी थे, मेरे घर वाले थे, सब लोगों ने कोशिश कर ली कि किसी तरह मेरा ये व्यसन मुक्त हो जाए, नहीं हुआ।
हाँ, हाँ। हम्म, हम्म। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
और सिर्फ वहाँ एक बार जाने से बिना मेडिसिन मेरी वो सब चीज़ें दूर हो गई।
क्या बात है, क्या बात है। वाह वाह।
फिर यहाँ जब कथा हुई तो उस कथा में भी देखने को मिला कि तीस से 30 साल से नीचे के लोग, नॉर्मली कथा में 40, 50, 60 बूढ़े लोग बैठते हैं, इस कथा में सारे युवा जुड़े थे।
जी। जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। जी, जी।
और ये बहुत अच्छी बात थी कि स्वामी ने मेरा जिक्र उस कथा में कर दिया कि ये राज था जो सारे वैष्णव करता था, आज ये हनुमान जी के और हमारे जो कथा के माध्यम से प्रेरित होकर इसने ये सारा वैष्णव छोड़ दिया है।
अच्छा। हाँ, हाँ। जी, जी। इसको तो मैं कहूँगा कि चमत्कार ही है, बिना किसी के सजेशन का, किसी ने आपको डांटा नहीं, समझाया नहीं, और ऐसी शक्ति आपके रूप में आप में प्रेरणा में आई कि आपका मतलब वन फाइन डे, मतलब एक दिन में, एक पल में आपने सारा चीज छोड़ दिया।
वो हाँ, और आज भी मैं आज 6 महीने 7 महीने जा रहे हैं, मुझे कभी उस चीज़ की लत या बोलते हैं ना कि शरीर में एक बार वापस उस चीज़ों की इच्छा जागृत होती है, मुझे इच्छा ही नहीं हो रही।
जी। जी, जी।
तो ये वहाँ के दादा का और वो कथा का जो प्रेरणा स्रोत थे, उनका आशीर्वाद मुझे लगता है मुझे भरपूर मिल चुका है।
क्या जी, जी। हाँ, हाँ।
और आज की डेट में मैं कोई भी व्यसन नहीं कर रहा हूँ।
क्या बात है, बहुत बहुत आपको बधाई, शुभकामना। मैं तो चाहूँगा कि एक बार हम दोनों मिलके ये कहते हैं कि कष्ट भंजन हनुमान महाराज की जय।
देखिए जय,
तो मुझे इस बात की खुशी है कि आप बहुत जल्द ही इस व्यसन से और नशे वाली जो चीज़ है, लत से आप बाहर निकले और आपको उतना कष्ट नहीं झेलना पड़ा। इसके लिए पूरा श्रेय अपने कष्ट भंजन हनुमान जी दादा के ऊपर है।
एकदम 100%।
तो राजकुमार जी, आपको सब लोग प्यार से राज भाई राज भाई बोलते हैं, नाम भी बहुत प्यारा है राज भाई।
जितने भी यंगस्टर्स हैं, जैसे आपने राजकोट का जिक्र किया, वहाँ पे आपको बहुत अच्छा लगा कि I mean तीस साल के नीचे वाले जितने यंगस्टर्स हैं उन लोग थर्टी फर्स्ट दिसंबर को इंस्टेड ऑफ पार्टिंग वो अपने उस कथा में शरीक होकर के वो प्रेरणा ले रहे हैं। तो आप, आपके अनुभव से इतने बड़े पैमाने में आपके ये नशे की आदत रहने के बावजूद आप इससे मुक्त हुए और आप अभी एक नए ज़िंदगी जी रहे हैं। तो यंगस्टर्स जो इस लत में पड़ चुके हैं उनके लिए क्या आप मैसेज देना चाहेंगे, कैसे उनको छुटकारा मिले?
मैं उनको एक ही मैसेज देना चाहूँगा, ना कि Surat के, पूरे देश के युवाओं को, कि नशा जिस लत में वो जा चुके हैं, जब शरीर ही नहीं रहेगा तो ज़िंदगी में वो अपना क्या फ्यूचर बनाएंगे, सबसे पहला तो ये।
जी। जी। क्या बात है, क्या बात है।
और जो लोग ये नशे से परे आना चाहते हैं, आज पूरा देश, आज हमारे हर्ष संघवी जी जो गुजरात में इसी चीज़ को लेके एक ही राह पे निकल पड़े, हम सबको उनका सहयोग करना चाहिए।
हम्म, जी। जी।
और जो लोग भी नशा छोड़ना चाहते हैं, मेरे पास उस नशे की बहुत अच्छी दवाई है कि आप अपने इष्ट के सामने एक बार मेरे कहने से,
जी। हाँ, हाँ। जी। मैं बीच में सॉरी टोकूंगा आपको, आपके जो, जो दवा आप देने वाले हैं वो आप हमारे जो व्यूअर्स है Talk Show India को के आ, उनको आप ऑन कैमरा टुवर्ड्स कैमरा आप बताएं।
मैं वो दवा मेरे पास एक ही है जो मैंने ली थी, और मैं चाहता हूं कि ये दवा सब लोग ले। आपका कोई भी इष्ट होगा, उस इष्ट के सामने जाके आप हाथ में जल लेके, जो हमारी प्रथा चलती आ रही है, वो जल लेके बोल दीजिए कि आज के बाद मैं नशा मुक्त होना चाहता हूं। और जब भी आपको नशे की लत लगे और इच्छा हो, उस वक्त आप उस नाम की माला करें। मैं आपको हंड्रेड परसेंट नहीं, वन हंड्रेड फिफ्टी परसेंट बोलता हूं कि आप दोस्तों से, यार से, परिवार से, माँ बाप से, समाज में झूठ बोल सकते हो, पर इष्ट के सामने आप कभी झूठ नहीं बोलोगे। एक बार करके देखिएगा, और अगर ऐसा हुआ तो मैं चाहता हूं कि ये पूरे देश में, क्योंकि माला में जो ताकत है, इष्ट की माला, जो भी आपका इष्ट है, आप उसकी एक बार माला करो और उसके सामने बोल दो कि आज के बाद मैं नशा नहीं करूंगा, तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट बोलता हूं कि आपको नशे की लत वो ही छुड़वाएगा। क्योंकि हम दुनिया में चल रहे हैं, हमको ये नहीं पता है कि हमको चलाने वाला कोई और है। तो ये तो छोटी सी चीज़ है जो दवाई नहीं, सिर्फ माला से छूट जाएगी।
क्या बात है। अच्छा, वो जाप कौन सा नाम का करना, कोई भी इष्ट का अपना?
इष्ट देव, आपके इष्ट जो भी है, आप जिसको भी, मैं हनुमान जी को मानता हूं अपना इष्ट, आज के युवा भी हनुमान जी को मानते हैं, पर कोई हो सकता है, चाहे वो ये जो लत चालू हुई है, ये मैं हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई की बात नहीं कर रहा हूँ, जिसका जो इष्ट है उसको वो मान ले और वो अपनी एक माला, दो माला, तीन माला जो भी करे।
जी जी जी। जी जी। बिल्कुल।
मैं डेली पचास माला करता हूँ, फिफ्टी माला डेली मैं करता हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए।
क्या, क्या बात। हम्म,
ऐसा नहीं है कि मेरे मन में कभी वापस नहीं आया हो, बहुत बार आया, पर मैं उस वक्त माला लेके बैठ गया कि नहीं, मैं सबसे झूठ बोल पाऊंगा पर अपने इष्ट देव से झूठ नहीं बोलूंगा।
हाँ हाँ हाँ।
क्योंकि अगर आपने इष्ट देव से झूठ बोल दिया तो आपको सतत तरत तुरंत चमत्कार दिखने को मिलेगा और वो आप सोच भी नहीं सकते कि किस हद तक जा सकते हैं।
क्या
तो अपने इष्ट को मानो, माला करो और इस चीज़ों से दूर आ जाओ, तो ये आपका परिवार, आपका समाज में इज्जत रहेगी। नहीं तो एक दिन आप बेड पे पड़े मिलोगे, लोग आपको जला के आ जाएंगे और आप जो जिंदगी में करना चाहते हैं वो कभी नहीं कर पाएंगे।
बहुत अच्छा राज भाई, आपने बहुत सुंदर तरीके से, और मैं समझता हूँ कि आप में जो कमांड है, आपने जो ये बातें अभी कही है, ये भी आपके जो प्रेरणा आपको जो मिली है कष्ट भंजन हनुमान जी के दर्शन के बाद, उसके बाद आप में जो वो कमांड के साथ आपने ये बातें कही है, तो ये दिखाता है कि एक बार आदमी यहाँ से नशे की लत से अगर बाहर आ जाए और वो जाप शुरू कर दे तो अपने ऑरा में, अपने बातों में कॉन्फिडेंस जो है वो इस तरह से झलकेगा जिस तरह से आप में ये कॉन्फिडेंस झलक रहा है।
हाँ, आज मैं बोल सकता हूँ कि उस टाइम के पहले लोग मुझसे मिलना नहीं चाहते थे, मुझसे बात नहीं करना चाहते थे, मेरे साथ बैठना नहीं चाहते थे।
जी।
इनफैक्ट मेरा एक बहुत बड़ा ग्रुप है बयालीस कपल लोगों का, उनके लोग ऐसा बोलते थे कि राज के साथ मत बैठना, और आज वो ऐसा बोलते कि राज जैसा बनो।
जी। अच्छा,
तो दोनों में बहुत फ़र्क है और ये फ़र्क भगवान के आशीर्वाद से ही आया है।
क्या बात, क्या बात है। यानी कि वो अगर मैं एक पुरानी ऐड हुआ करती थी, वो ऐड का नाम तो नहीं लूँगा, लेकिन ये मैं बोलूँ कि राज बिफोर नशा, राज आफ्टर नशा, है ना?
हाँ, आप बोल सकते हो।
क्योंकि जैसे आप
आज बात करने का और लोगों से मिलने का, लोग जो लोग मुझसे पहले मिलना नहीं चाहते थे अब सामने से मिलने आ रहे हैं।
हम्म हम्म
इससे मेरे समाज में मेरी एक अच्छी दृष्टि हुई है, मेरा व्यापार बढ़ा है।
जी जी। जी।
और जो लोग मुझे नहीं जानते थे, जिन्होंने वीडियो के माध्यम से या मैंने कई लोगों को कोशिश की कि ये व्यसन से दूर हो जाए, मैंने उनको बताया वहाँ जाके, उनको भी बहुत सारा आराम है।
जी।
लोग निकलना चाहते हैं पर है डर कि किसी को पता चल गया, कुछ हो गया क्या। मैं बोलता हूँ डर छोड़ दीजिए और सामने आइए।
क्या बात है।
जो आज हमारे गुजरात के होम मिनिस्टर हर्ष भाई ने अभी तीन तारीख को ही यहाँ पे इंदौर स्टेडियम के अंदर बड़ा कार्यक्रम किया बच्चों के साथ, उसमें एक ही मोटिव था कि अपना गुजरात सबसे पहले व्यसन मुक्त हो जाए और पूरा देश।
हम्म Surat में ही आए थे। हम्म क्या बात है।
तो आप आओ सामने, मेरे को जहाँ तक लगता है कि अगर हम आके बताएंगे, क्योंकि इसमें अगर आप बहुत डीप तक चले गए तो फिर आना बहुत मुश्किल है।
जी। तो इस
तो अभी आपका वक्त है, आपके कोई सपने समाये होंगे सभी लोगों ने, सभी युवाओं ने कि हमें आगे ये करना है, पर ये लत अगर आपको लग गई तो आप घर, परिवार, समाज सबसे अलग हो जाओगे और एक दिन लास्ट में आप कुछ नहीं कर पाओगे, आप डिप्रेशन में चले जाओगे,
बिल्कुल, क्योंकि अल्टीमेटली ये हेल्थ से जुड़ा हुआ चीज़ और हेल्थ ही नहीं रहा तो आदमी के कोई भी सब कर ही नहीं पाएगा।
तो फिर कुछ कर ही नहीं पाएगा।
बहुत अच्छा राज भाई, जो आपके कमांड है, जो आपका कॉन्फिडेंस है, ये दर्शाता है कि आप एक नई ऊर्जा के साथ में नई ज़िंदगी आपने प्रारंभ किया है।
कष्टभंजन हनुमान दादा के पास जाना, आपके स्वामी नारायण संप्रदाय से जुड़ के किस तरह से आप आगे ये आध्यात्म को देखते हैं आपके अपने ज़िंदगी में?
मैं अभी हर महीने दो तीन बार वहाँ पे जाता रहता हूँ, क्योंकि जिनको मैंने इष्ट बनाया है उनके दर्शन तो ज़रूरी है, क्योंकि ज़िंदगी है और एक बार छूट जाऊँगा तो कहीं वापस कोई दूसरी लतों में नहीं चला जाऊँ, तो उनके सामने चला जाता हूँ तो एक शक्ति मुझे वहाँ से अपने आप मिलती है।
जी। जी। हम्म हम्म। जी।
और मैं खुद चाहता हूँ कि जो लत मुझे थी और जो तकलीफें मैंने सहन की है, अगर अगर हकीकत में आप वो तकलीफें देखने जाए तो एक वो मरण के समान था मेरे लिए।
जी। जी जी जी।
ना मैं टाइम से खा सकता था, ना मैं पी सकता था, ना मैं बोल सकता था, ना मैं समाज में उठ बैठ सकता था।
जी।
पर आज वो ऑरा मुझे दादा ने दिया है कि मैं समाज के सामने, आपके कैमरे के सामने ये चीज़ जाहिर कर रहा हूँ कि युवाओं को ये व्यसन मुक्त होना ही चाहिए।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
कोई नहीं हो पा रहा है, किसी को मेरा सजेशन चाहिए तो मैं तत्पर सबसे पहले मेरे अपने देश के लिए, समाज के लिए कुछ कर पाया तो ये ज़रूर करूँगा कि युवाओं के अंदर व्यसन मुक्त हो, उनको कैसे व्यसन मुक्त कराना है मैं उनको गाइड करूँगा।
हम्म हम्म। क्या बात है राज भाई। आ, Surat के आ, सभी तमाम यंग जनरेशन जो भी इस talkshow को देख रहे हैं, अगर आपके मन में ये बात है कि ये बात कहीं आप कह नहीं सकते हैं, आ, किसी को शेयर नहीं कर सकते हैं और आप कहीं ना कहीं इस लत से आ, लत में घुसे हुए हैं और ये लत आपको लग चुकी है, तो आप डेफिनेटली राज भाई से मिल सकते हैं। मिस्टर कैफ़े रेस्टोरेंट में ये अवेलेबल रहते हैं, आपको डेफिनेटली वो मदद मिलेगी और आपकी ज़िंदगी बिगड़ने से पहले सुधर जाएगी, संभल जाएगी। तो राज भाई की बातों को आप ज़रूर गौर करें और ज़िंदगी में हेल्थ is wealth जो कहावत है उसको फॉलो करके आप अपनी ये गलत आदतें, नशा से बाहर आइए और कोई भी मदद की ज़रूरत आपको पड़े तो राज भाई से आप ज़रूर कांटेक्ट कर सकते हैं। राज भाई, ये बहुत अच्छा आपने प्लेटफॉर्म दिया है। अब ये बताइए कि Business में सभी लोग जानते हैं Surat शहर में कि मिस्टर कैफ़े के नाम से chain of restaurant Surat, Mumbai और भी अलग-अलग नामों से आपका पूरा आ, काम है। तो इसमें कुछ और नया भी आप एक्सपेंशन करने जा रहे हैं या कुछ नया भी चीज़ Surat में आप ला रहे हैं?
सर मैं करने तो जा रहा हूँ, पर इसको सस्पेंस रहने दो तो ही अच्छा है, क्योंकि Surat वालों के लिए कुछ ऐसा लेके आ रहा हूँ विद इन ए टू मंथ कि जो लोग फूडीज़ हैं, मतलब जो खाना पीना पसंद करते हैं, खाना वेज, मैं प्योर वेज की बात करता हूँ, तो उनके लिए कुछ मैं नया लेके आ रहा हूँ, पर मैं अभी सस्पेंस रखना चाहता हूँ इस चीज़, कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आ रहा है।
अच्छा, ओके। जी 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 जी। अच्छा, कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी है? ओके, पर दो महीने के अंदर ही आप डिस्क्लोज कर दीजिएगा, है ना? क्योंकि
मैं अक्टूबर या नवंबर, नवंबर तक इस चीज़ को डिस्क्लोज करने की जरूरत नहीं, पब्लिकली आ ही जाएगी Surat में।
हम्म, हम्म। हाँ, नहीं तो फिर हमसे हम talkshow में आपको आना पड़ेगा और यहीं हम डिस्क्लोज कर देंगे। आ, राज भाई, आ, लाइफ में आपने Business भी काफ़ी किया और बड़े लंबे पैमाने से आप Business से जुड़े हुए रहे। सोशल Activities भी ड्यूरिंग कोरोना से आपका कुछ ज़्यादा बढ़ा है, तो किस तरह से सोशल Activities को आप लेके आगे बढ़ रहे हैं और कैसा आपको एसोसिएशन मिला लोगों का, चाहे मिनिस्ट्रीज़ की बात करूं या फिर लोकल बॉडीज़ की बात करूं, और किस तरह से आप एंजॉय कर रहे हैं सोशल Activities में?
मैं लॉकडाउन के टाइम में ऐसा जुड़ा, जब फर्स्ट लॉकडाउन हुआ था तब हमारे देश के श्री नरेंद्र भाई मोदी, जो हमारे देश के प्रधानमंत्री है, उनकी मैं बातों को फॉलो करता गया।
जी, जी जी जी।
तो मैंने ऐसा सोचा था कि अभी मेरे पास तो कोई काम है नहीं, कम से कम मैं शहर के लिए या देश के लिए कुछ कर पाऊँ।
जी।
तो हमने एक टीम बनाई।
जी।
उस टीम के तहत हम लोगों ने ऐसा डिसाइड किया कि हम लोग ज़रूरतमंद लोगों को खाना पहुंचाएंगे।
जी जी।
उसके लिए हमको प्रशासन का भी बहुत सहयोग मिला, पुलिस का भी बहुत सहयोग मिला, एसएमसी का भी बहुत सहयोग मिला।
हम्म राइट,
इनफैक्ट हर्ष भाई संघवी जो हमारे एचएम हैं अभी, दर्शनाबेन जरदोश, Surat police department, SMC department, उन्होंने हमको कभी कोई काम के लिए रोका ही नहीं।
हम्म हम्म हम्म
कलेक्टर श्री से हमको लेटर था कि जिस जगह पे ज़रूरियात है हम लोग खाना लेके पहुंचते थे घर घर, बस्ती बस्ती।
हम्म जी जी।
और ये कार्यक्रम हमने पूरे दो साल तक, जब तक कोरोना था तब तक हर दिन करते गए।
जी जी। बिल्कुल।
इसके तहत बहुत सारे मुझे अवार्ड भी मिले हैं। ये बताना इसलिए ज़रूरी है कि मैंने वो काम किए।
क्या बात है। जी जी।
मेरा काम था सिर्फ लोगों तक खाना पहुंचाना, एक्चुअल जो भूखे लोग थे।
बिल्कुल।
और मैंने बहुत सारी बस्तियों में खाना पहुंचाया और भगवान का बहुत आशीर्वाद है। शायद यही आशीर्वाद मुझे उस वक्त मिला कि मैं कष्ट भंजन की शरण में चला गया और मेरी ज़िंदगी सुधर गई।
क्या बात है, ये बहुत अच्छी बात आपने कही है। ये जो नेक कर्म है, ये जो किसी की मदद की बात है, कहते हैं ना कि कर्म वापस आता है। बहुत आपने सही कहा कि ये कर्म कहीं ना कहीं वो आपको कष्ट भंजन हनुमान दादा से के पास लेके गया और आपकी ज़िंदगी में इतना बड़ा परिवर्तन आया।
मैं 17 जनवरी 2000 के पहले कष्टभंजन हनुमान और सारंगपुर के बारे में जानता भी नहीं था।
ओके।
तो ये यही एक रीजन था। मेरे बहुत सारे दोस्त मुझे बोलते हैं कि जो तुमने सेवा की वो सेवा का ये फल है कि उस राह में तुम चल पड़े।
जी जी। क्या कहते हैं ना कि भाई आ, सेवा करो मेवा मिलेगा, डेफिनेटली आपको मिला।
हाँ,
अच्छा, मैं एक लाइन इससे पहले कि अपने हम talkshow को विराम दे, आ, स्वामीनारायण पंथ के साथ अब बहुत अच्छा लगाव हुआ, सब लोग आए, तो कोई कौन से पर्टिकुलर ऐसे महाराज साहब हैं जिनके साथ आप बड़ा अंतरंग है, जिनको आप बहुत दिल से मानते हैं, ऐसे कोई महाराज साहब?
मैं सबसे ज़्यादा अंतर दिल से हरिप्रकाश स्वामी और विवेक स्वामी को मानता हूँ, क्योंकि उन्हीं के आशीर्वाद से जब मैं पहली बार सारंगपुर गया था तो मुझे याद है कि स्वामी ने बोला, एक हमारे हरिभक्त है, उन्होंने जिन्होंने मुझे सारंगपुर भेजा, तो मुझे स्वामी की एक बात याद है कि उन्होंने बोला क्यों ऐसे पागल इंसान को मेरे पास भेज दिया।
जी जी। अच्छा।
वो वो दिन था और उसके बाद उन्होंने ये बात बोली कि ऐसे पागल इंसान को क्यों भेज दिया, पर इसकी हनुमान जी में इतनी अटूट आस्था थी कि ये अचानक एक राह नहीं बदल चुका है। और मैं सबसे पहले हरिप्रकाश स्वामी और विवेक स्वामी का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने मेरी ज़िंदगी इस राह से बदल के रख दी कि आज मेरे घर वाले, मेरे परिवार वाले, मेरे समाज वाले भी आश्चर्यचकित है कि ऐसा चेंजेस कैसे हो सकता है।
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। राज भाई, एक मुझे चीज़ बताइए कि मैंने आपको नोटिस की है कि आप हमेशा एकदम फास्ट चलते हैं, मतलब चलते हैं दौड़ते, मुझे समझ में नहीं आता है कि आपको मैं बोलूं कि राज भाई आप चल रहे हैं कि दौड़ रहे हैं, ये क्या है मतलब मामला?
इंसान को ज़िंदगी में हमेशा फास्ट चलना चाहिए। अपना जो टारगेट है, मेरा भी एक लाइफ का टारगेट है, मुझे वहाँ तक पहुँचना है।
जी हाँ हाँ।
मैं धीरे धीरे चलूँगा, हेल्थ इश्यू आएगा।
हाँ।
आप तेज़ चलते हो तो आपका, आपको जिम जाने की जरूरत नहीं है, आपकी पूरी बॉडी की एक्सरसाइज तब हो जाती है। मैं सॉक्स शूज़ भी हाफ पहनता हूँ, फुल नहीं पहनता हूँ, बिकॉज कि वहाँ पे एक प्रेशर बना हुआ रहता है जो एनर्जी को ज़्यादा डेवलप करता रहता है।
ओके जी जी जी। ओके फ्रेंड्स, ये थे आज के हमारे खास मेहमान मिस्टर राजकुमार वैद, यानी कि राज भाई। बहुत ही प्यारे इंसान हैं, हंसमुख, हमेशा सभी को दिल में बसा करके सभी को प्यार करने वाले। नेक्स्ट एपिसोड में हम मिलेंगे किसी और शख्सियत के साथ। Stay tuned with talk show India and keep watching baatensuratwalonki। सभी दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।